नमाज संस्किताय मित्रों चंद्राइश्टिट्यूट के यूट्व चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है मैं अखिले सर आप लोगों से आज प्रत्य की चर्चा करने जा रहा हूं पिछली वीडियो में आपसे सत्र और सानच प्रत्य की चर्चा किया था अब मैं आपस से आज अक्त और अक्तवत प्रत्य की चर्चा करने जा रहा हूं अक्तवा अक्तवा तथा ल्यप अक्तवा तथा ल्यप प्रत्य की चर्चा करने जा रहा हूं आपसे अक्तवा तथा ल्यप बहुत ही सरल ढंग से बहुत ही ट्रिक के माध्यम से आपको मैं इसका ग्यान करने जा रहा हूँ थोड़ा सा इसको आप बड़े ध्यान से देखिएगा कि यह बनता कैसे है कैसे कैसे होता है तो अक्तवा तथाल्य प्रत्य इनका प्रयोग जो होता है यह पूर्व कालिक पूर्व कालिक क्रियाओं के साथ पूर्व कालिक क्रियाओं अर्थात करया करके अर्थमी पूर्व कालिक क्रियाओं अर्थात करया करके अर्थमी अक्त्वा तथा लिप प्रत्य का प्रयोग किया जाता है प्रयोग किया जाता है तो पूर्वकालिक क्रिया क्या है पूर्वकालिक क्रिया इसकी परिभासा है यह है पूर्वकालिक क्रिया पूर्वकालिक क्रिया क्या है पूर्वकाल का मतलब होता है जो पहले क्रिया हो गई जो पहले क्रिया समाप्त हो गई उस पूर्व क्रिया में हम अक्तवा तथा लिप प्रत्य का प्रयोग करते हैं जिसका अर्थ होता है करया करके अर्थ में करया करके अर्थ में जैसे वह खा करके चला गया वह खा करके चला गया चला गया अब देखिए खाना एक क्रिया जाना एक क्रिया तो जाने के पहले खाने की क्रिया हो रही है तो इस क्रिया को हम क्या कहेंगे तो इस क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं इस क्रिया को क्या कहते हैं तो इस क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं तो इस पूर्वकाल की क्रिया जो पहले घट गई जो समाप्त हो गई इस पूर्वकाल की क्रिया में हम अक्तवायत था लेप्रत्य दोनों प्रत्य में से कोई एक प्रत्य का हम प्रयोग कर सकते हैं ठीक है? तो जैसे मालिय हम अक्त्वा प्रत्य का प्रयोग कर रहे हैं तो सह खादित्वा गतः सह खादित्वा गतः वो खा करकी चला गया चाहे गतः करिए और चाहे आप जो है अगच्छत कहिए क्योंकि अगच्छत जो है यह लंग लकार भूत काल के अर्थ में लगा हुआ है और गतः में गमधात में जो अक्त प्रत्य लगा हुआ है यह भी भूत काल लंग लकार के अर्थ में लगा हुआ है तो दोनों सही है तो सह खादित्वा मने खा करके चला गया ठीक है तो पहली क्रिया में हम अक्त्वा प्रत्य गा अब हम आए देखते हैं अक्त्वा प्रत्य का प्रियोग कैसे करते हैं तो पूरो काली क्रिया के साथ या कर या कर के अर्थ में किन प्रत्यों का प्रियोग करते हैं तो अक्त्वा तथा लिव प्रत्यों का प्रयोग करते हैं ठीक है अब हम चर्चाप से करते हैं अक्त्वा प्रत्य इसमें पहला प्रत्य है अक्त्वा इसमें त्वा सेश बचता है इसमें क्या सेश बचता है त्वा सेश बचता है ठीक है नहीं यह यह केवल धातुओं के साथ प्रयोग किया जाता है प्रयोग किया जाता है और इसमें त्वासेज बचता है केवल धात माने सुद्ध प्योर धात उसके आगे पीछे कुछ नहीं केवल धात के साथ ही प्रयोग होता है जैसे इसका नियम है इसका नियम क्या बनाने के लिए है तो सीधी सी बात है जैसे पठ धात हुए पठ धात अच्छा एक चीज और है कि इसका किसी रूप नहीं चलता है ये सरुनाम की तरह काम करते हैं ये अब्या की तरह काम करते हैं ठीकने इनका कोई रूप नहीं होता है इनका कोई रूप नहीं होता अर्थात अब्या की तरह होते हैं अब्या की तरह काम करते हैं इनका कोई रूप नहीं होता है ये अब्या की तरह कारी करते हैं इस्त्रिलिंग हो चाहे पुलिंग हो चाहे नपुंसग लिंग हो तीनों लिंगों में काम करते हैं ठीक है? इनका बनाने का नियम क्या है? जैसे पठधातु है पठधातु में अक्तवा प्रत्य लगा देंगे अक्तवा में त्वा सेज बचता है तो इसका बनेगा पठित्वा पठधातु में अक्तवा प्रत्य लगाएंगे लगाएंगे तो बनेगा गत्वा जा करके हसधा तुम्हें अक्त्वा प्रत्य लगाएंगे तो बनेगा हसित्वा ठीक द्रिश्धा तुम्हें अक्त्वा प्रत्य का प्रियोग करेंगे तो बनेगा द्रिश्ट्वा ठीक प्रच्धा तुम्हें अक्त्वा प्रत्य का प्रियोग करेंगे तो बनेगा प्रिश्ट्वा दुखधा तुमें अक्त्वा प्रत्य का प्रियोग करेंगे तो बनता है दुखधुआ सीधी सी बात है अंत में अगर वा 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 दिखाई दे रहा है अईसा कोई दुनिया का दूसरा प्रत्य नहीं है कि जिसके अंत में वा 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 आएगा अंत में अगर वा वा दिखाई देता है तो अक्त्वा अंत में धात के अंत में वा अक्त्वा ठीक है कहीं कहीं थोड़ा सा आप इसको इरटना पड़ेगा याद करना पड़ेगा ठीक है पठित्वा गत्वा हासित्वा दिष्ट्वा प्रिष्ट्वा दुखद्वा सुरुत्वा जैसे सुरुधा तु है सुरुधा तुमी अक्त्वा प्रत्य का प्रियोग करेंगी तो बनेगा सुरुत्वा वदधा तुमी अक्त्वा प्रत्य का प्रियोग करेंगी तो बनेगा वदित्वा ठीक है? कथधा तुमी अक्त्वा प्रत्य का प्रियोग करेंगी तो बनेगा कथित्वा आदधात में अक्त्वा प्रत्य का प्रियोग करेंगे तो बनेगा जग्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् तो वह है अक्त्वा पठित्वा माने पढ़ करके गत्वा माने जा करके हसित्वा हस करके द्रिष्टवा देख करके प्रिष्टवा पूच करके दुगद्वा दुह करके सुर्टवा सुन करके वदित्वा बोल करके कत्थित्वा माने कह करके जगद्वा माने खा करके खा दि खा करके तो सिधी सी बात है अंत में अगर वा वा दिखाई दे रहा है तो अक्तवा त्वा त्वा या वा त्वा या वा दिखाई देता है तो वह बनेगा आपका अक्तवा प्रत्य ठीक है अक्तवा प्रत्य के वल धातुओं के साथ प्रयोग किया जाता है इसका कोई रूप नहीं होता यह अव्य की तरह काम करता है अब लेप प्रत्य में क्या अंतर है क्योंकि वह भी कर्या करके अर्थ में प्रियोग किया जाता है लेप प्रत्य भी कर्या करके अर्थ में ही प्रियोग किया जाता है तो आए देखते हैं लेप प्रत्य दूसरा प्रत्य इसी में है ल्याप प्रत्य ल्याप में केवल या सेस बचता है ल्याप में क्या सेस बचता है इत्संग्या का मतलब होता है नास करने का विधान, हटाने का विधान, इत्माने अंत करने का विधान और इत्संग्या हो जाने पर तस्य लोपः एक सुत्र लगता है उस सिर्पः का लोप हो जाता है फिन बात आती है ल की तल में एक सुत्र लगता है लसक्वतधिते लसक्वतधिते से ल की इतसंग्या हो जाती है और फिन तस्यलोपह से ल का भी लोप हो जाता है बचा क्या यही केवल सेस बचता है ठीक है अब इसमें बचा यह सेस इसका जो प्रयोग होता है यह उपसर्ग से युक्त धातों के साथ उपसर्ग से युक्त प्रयोग किया जाता है ठीक इसका भी कोई रूप नहीं चलता इसमें केवल यह सेस बचता है इसका भी अर्थ करया करके होता है तो लिप प्रत्य का प्रयोग कहा होता है उपसर्ग से युक्त धात ऐसी धात हो कि उसके पहले उपसर्ग हो तो वहाँ पर हम लिप प्रत्य का प्रयोग करते हैं ठीक ना ऐसी धात हो कि उसके पहले उपसर्ग हो तो वहाँ किस प्रत्य का प्रयोग करते हैं लिप प्रत्य, लिप में क्या सेस बचता है यह सेस बचता है अब जोडेंगे तो क्या बनेगा संपर शंपर ठीर देखिए लिप में यह सेस बचा ये ठह होगे आपठ और ये सम उपसरग ठीक फिन परिउपसरग भूधात लिप प्रत्य जोड़ देंगे तो बनेगा परिउपसरग भूधात और लिप में यस यस बचता है तो बचा का परिभू ये ठीक है सम उपसरग पूझ धात लिप प्रत्य तो जोड़ देंगे तो क्या बनेगा सम पूझ ठीक है आव उपसरग गम धात लिप प्रत्य लगाएंगे तो बनेगा अवगम अवगम आप देख रहे हैं कि बाद में यह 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 दिखाई दे रहा है लिप में यस यस बचता है अब बीच में देखिए गम पूझ भूझ पठ धातु है उसके पहले सम परिसम उपसरग है तो उपसरग से युक्त धातुओं के साथ लिप प्रत्य का प्रयोग किया जाता है जिसका अर्थ होता है करया करके ठीक है पढ़ करके भली प्रकार से पढ़ करके चारों तरफ से हो करके क्योंकि भू माने होना पूज माने पूजा करना गम माने जाना भली प्रकार से पूजा करके अवगम माने जा करके जान करके भली प्रकार से जान करके ठीक है अब इसी प्रकार से वी उपसर्ग हसधात लिप प्रत्य वी उपसर्ग हसधात लिप प्रत्य हस माने हसना इसको जब जोड़ेंगी तो क्या पनेगा वी हस करके ठीक है तो इसी प्रकार से आप जो है इन माध्यम को दे करके और धेर सारे प्रत्य आप पढ़ सकते हैं ठीक है, मित्र मैं आपसे एक बार नहीं, बार बार निमीदन करूँगा कि प्रत्य आपके लिए बहुत आवश्यक है, अगर प्रत्य की जानकाई रहेगी तो सब्दों का अर्थ निकाल लेंगे, अनुवाद कर लेंगे आप, ठीक है, जैसे कुछ उदाहन हम आपको बता रहे हैं, जैसे वह पढ़ करके घर गया, तो साहा, पहले हम अक्त्वा प्रत्य का प्रयूँ करते हैं, साहा पठित्वा, काहे माने घर, ग्रिहम माने घर, अगच्छत, वह पढ़ करके घर गया, तो साहा पठित्वा, ग्रिहम, अगच्छत, अब हम ल्यप्रत्य का प्रयूँ करते हैं, तो साहा संपठ्थ्य, संपठ्थ्य, ग्रिहम, अगच्छत, ठीक, जैसे, खुस्बू, हस करके, खाती है, खुस्बू, हस करके खाती है, तो खुस्बू, खाती, ठीक, फिन ल्यप्रत्य का हम प्रयूँ करते हैं, तो खुस्बू, विहस्य, खाती, देख रहे हैं, यहां अक्तवा प्रत्य, यहां ल्यप्रत्य, यहां अक्तवा प्रत्य, यहां ल्यप्रत्य, ठीक, न, दोनों का आर्थ वही है, वह पढ़कर के घर गया, सह पठित्वा ग्रिहम अगच्छत, वह सह संपठ्था ग्रिहम अगच्छत, खुस्बू हस करके खाती है, खुस्बू हसित्वा खात, खुस्बू भी हस खाती, करके अर्थ में, अगर कहीं भी लिप यह दिखाई दे रहा, अंत में यह दिखाई दे रहा है, उसके पहले अगर उपसर के दिखाई दे रहा है, आंख मूद करके लिप प्रत्य का प्रयोग करेंगे, अंत में अगर त्वा त्वा दिखाई दे रहा है, या वा दिखाई द करूँगा कि चंद्रा इस्टिट्यूट के योटो चैनल पर लाइक करना और शेयर करना न भूलिएगा आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद नमा संस्किता है